हेलो फ्रेंड्स में हूँ छाया और मेरे किचन में आपका स्वागत है आज हम काले चने की तरी वाली बहुत ही टेस्टी सबजी बनाएंगे इस थारा से काले चने की सबजी को आप एक बर जरूर ट्राय करें तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं वीडियो पसंद आये तो वीडियो को लाइक करें फेंली और फ्रेंड्स में शेयर करें और चैनल पर ना है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले सबसे पहले हम एक कप काले वाले देसी चने लेंगे चने में पानी डालेंगे और अब हम इसे 6-8 घंटे या ओवरनाइट सोख होने देंगे 6-8 घंटे चने को हमने सोख कर लिया है और चने अच्छे से फूल गए है अब हम चने का पानी अलग निकाल देंगे और चने को प्रेशर कुकर में डालेंगे साथ में डालेंगे 3 कप पानी हाफ टी स्पून नमक 2 से 3 पिंच मिठा सोडा और अब हम इसमें डालेंगे एक तेजपत्ता, एक चकरी फूल एक बड़ी लाइची, एक टुकडा दालचीनी और अब हम कुकर का ढखकन लगाएंगे और पास से 6 सीटी आने तक इसे पकने देंगे 6 सीटी आने के बाद गेस की फ्लेम को बंद करेंगे और कुकर को थोड़ा ठंडा होने देंगे कुकर को थोड़ा ठंडा होने के बाद अब हम चैनी को चेक कर लेंगे चैनी को दबा कर देखेंगे चने अच्छे से पक गए हैं तो अब हम इसे अलग रखेंगे और अब हम गेसवान करके पेन में 2-3 टेबिल इस्पून तेल डालेंगे साथ में 2 टेबिल इस्पून बटर डालेंगे बटर डालने से चने का टेस्ट बहुती अच्छा आता है पर अगर आप चाहें तो उसे केवल तेल में भी बना सकते हैं फ्लेम को हम लो रखेंगे बटर के मिल्ट होने के बाद अब हम इसमें डालेंगे दो हरी लाइची दो लोंग, आठ से दस काली मिर्च, वन टी स्पून जीरा कुछ सेकेंड मसालों को भून लेंगे और अब हम इसमें डालेंगे दो मिडियम साइस की प्याज बारिककटी हुई साथ में डालेंगे वन टेबल इस्पून अद्रक लसन का पेस्ट गेस की फ्लेम को हम मिडियम रखेंगे प्याज को हम मिडियम फ्लेम पर लगातार चलाते हुए भूनेंगे जब तक कि प्याज का कलर चेंज नहीं हो जाता तो जैसे ही प्याज का कलर चेंज होगा तो अब हम इसमें सुखे मसाले डालेंगे 1 टीस्पून धनिया पाउडर 1 टीस्पून कश्मीरी रेट चिली पाउडर 1 टीस्पून हल्दी पाउडर 1 टी स्पुन गरम मसाला 1 टी स्पुन अमचूर पाउडर 2 से 3 पिंच हींग डालेंगे मसालों को अच्छे से मिक्स करते हुए एक मिनिट तक लोफ लेम पर भून लेंगे एक मिनिट भूनने के बाद अब हम इसमें डालेंगे 3 मिडियम साइज के टमाटर का पेस्ट टमाटर के पेस्ट को भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे साथ में थोड़ा सा पानी डालेंगे और अब हम मसाले को ढखकर 10 मिनिट तक लोफ लेम पर पकने देंगे बीच में मसाले को हम एक से दो बार अच्छे से मिक्स कर देंगे दस मिनिट मसाले को हमने ढखकर पका लिया है एक बार मसाले को अच्छे से मिक्स कर देंगे और अब हम इसमें डालेंगे चार से पांच चमच पका हुआ चना जिसे हमने मेशर की साहिता से मेश करके लिया है इस तरह से 4-5 चम्मच चने को मेश करकर डालने से सबजी की तरी बिल्कुल गाड़ी बनेगी और चनी की सबजी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है साथ में डालेंगे हाफ टीस्पून भुने हुए जीरे का पाउडर वन टीस्पून कसूरी मेथी जिसे हमने क्रश करकर लिया है थ्री से फोर पिंच काला नमक थोड़ा सा सादा नमक डालेंगे नमक हमने चने को पकाते समय भी डाला है तो नमक हम थोड़ा कम डालेंगे सभी को अच्छे से मिक्स करते हुए इसे 2-3 मिट भून लेंगे और अब हम इसमें चने डालेंगे चने हमें पानी के साथ ही डालना है और अब हम इसमें डालेंगे 1-3 स्पून गुड़ गुड़ की जगा पर आप इसमें चीनी भी डाल सकते हैं, अब हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे, तो चने अभी थोड़े गाड़े हैं तो अब हम इसमें एक कब गरम पानी ओर डालेंगे, पानी की कॉन्टेटी आप थोड़ी सी ज़ादा या कम भी कर सकते हैं, और अब हम चने को ढखकर 10-12 मिनिट तक लोफ लेम पर पकने देंगे, 10-12 मिनिट बाद बहुत ही टेस्टी चने की तरी वाली सबजी बन कर तियार है, उपर से थोड़ा सा धनिया पत्ती डालेंगे, और इसे सर्विंग बाउल में निकालेंगे, इस सबजी को आप पूड़ी, पराठे, रोटी या चावल किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं, बहुत ही टेस्टी सबजी बनती है, इस तरह से काले चने की सबजी को आप एक बर जरूर ट्राय करें, वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, फेमली और फ्रेंड्स में शेयर करें और चेनल पर नए तो चेनल को सब्सक्राइब करना ना भूले, थेंक्यू,